Hello everyone, welcome back to my channel Shuchita Classes में आपका स्वागत है। आज हमारे पास क्या है, ये दो नंबर्स हैं 11 एंड 1067। तो ये दोनों नंबर्स हैं, तो इसमें हमें ये पता लगाना है कि जो ये 11 है वो 1067 का फैक्टर है कि नहीं है। ठीक है, तो चलिए कैसे पता लगाते हैं। तो हम क्या करेंगे इसके लिए कि let us divide 1067 by 11। हम क्या करेंगे, 1067 यानी 1067 को 11 से क्या करेंगे, डिवाइड करेंगे। तो यहाँ पे क्या हम लिखेंगे 11 और यहाँ पे लिखेंगे 1067। ठीक है, तो 11 की टेबल हम पढ़ेंगे कितनी बार कि ये 106 में ये इसके अंदर ही आ जाइए। तो हम यहाँ पे क्या करेंगे कि अगर हम 10 टाइम्स पढ़ते हैं तो ये हो जाएगा 110, जो कि 106 से क्या हो जाएगा, बड़ा हो जाएगा। तो हम इसको कितने टाइम्स वो करेंगे, 9, यानी कि 9 करेंगे तो यहाँ पे हो जाएगा हमारा 99। ठीक, तो ये हो गया। यहाँ से हमने क्या किया, यहाँ से एक हमने बोरो कर लिया, तो यहाँ हो गया 16, 16 में से 9 माइनस होगा तो यहाँ आ जाएगा 7। ठीक, यहाँ आ जाएगा 0। अब क्या करेंगे, इसको ये वाले 7 को नीचे लेकर आएंगे, ये हो गया। अब ये 11 से ये 77 7 टाइम्स में चला जाएगा, तो यहाँ हो जाएगा 77 और यहाँ पे फिर क्या हो जाएगा, 0 0 आ जाएगा। ठीक है, तो यहाँ पर हम ये चीज़ देख रहे हैं कि जब हम 11 से 1067 को डिवाइड करते हैं तो ये कम्प्लीटली डिवाइड हो रहा है और यहाँ पे रिमाइंडर जो है हमारा क्या आ रहा है, ज़ीरो आ रहा है। रिमाइंडर जब ज़ीरो आता है तो इट मीन्स क्या होता है, यहाँ पर हम इसका आंसर क्या लिखेंगे कि 11 डिवाइड्स 1067 exactly, hence 11 is a factor of 1067, यानी 1067 का फैक्टर होगा 11। ठीक है, क्यों? क्योंकि हमने जब 11 से 1067 को डिवाइड किया तो हमारा रिमाइंडर क्या हो गया, ज़ीरो हो गया, यानी कि कम्प्लीटली डिवाइड कर रहा है 11 1067 को। तो 11 क्या है, वो 1067 का फैक्टर है। ठीक है, तो आई होप आपको ये अच्छा लगा होगा, वीडियो समझ में भी आया होगा। तो प्लीज़ चैनल को लाइक करिए, सब्सक्राइब करिए एंड शेयर करिए। Thank you so much.